प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण में जिला और प्रखंड स्तरीय परियोजना प्रबंधन इकाई के एक सौ उनचास पदों पर जल्द नियुक्ति होगी। ग्रामीण विकास सचिव मनीष रंजन ने इन खाली पदों को जल्द भरने के निर्देश दिए हैं। ज्ञात हो कि इन एक सौ उनचास खाली पदों में सैंतालीस प्रखंड समन्वयकों, पाँच जिला समन्वयकों और बाकी लेखाकारों तथा कंप्यूटर ऑपरेटर के पदों पर नियुक्ति होनी है। ये सभी नियुक्तियाँ संविदा के आधार पर होंगी। राज्य में कोविड टीका लगभग खत्म हो चुका है। स्थिति यह है कि शुक्रवार को केंद्र से मिलने वाली टीके की डोज यदि समय पर मिली तभी टीकाकरण हो पाएगा। शुक्रवार को केंद्र की ओर से कोवैक्सीन की एक लाख डोज मिलनी है। टीके को जिलों तक भेजने के लिए तैयारी की जा चुकी है। सभी जिलों को टीका ले जाने के लिए निर्देश दिया जा चुका है। लेकिन यदि सुबह में टीके की खेप रांची नहीं पहुँची तो शुक्रवार को टीकाकरण नहीं हो सकेगा क्योंकि सभी जिलों में टीके की डोज लगभग खत्म हो चुकी है। झारखंड हाईकोर्ट ने रांची में रथ यात्रा निकाले जाने की अनुमति की मांग को लेकर दायर जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान प्रार्थी की ओर से पूर्व महाधिवक्ता और वरीय अधिवक्ता अजीत कुमार ने अदालत के समक्ष पक्ष रखा। प्रार्थी की ओर से अदालत को बताया गया कि छिन्नमस्तिका मंदिर के मामले में उच्च न्यायालय द्वारा राज्य सरकार के स्तर से उचित निर्णय लिए जाने का आदेश पूर्व में पारित किया गया था। इसलिए वर्तमान में रांची के जगन्नाथ मंदिर जहां 300 वर्षों से ज्यादा वक्त से रथ यात्रा निकाले जाने की परंपरा है। राज्य के दो लाख छियालीस हजार किसानों की कर्ज माफी के लिए बैंकों को 980 करोड़ उपलब्ध करा दिया गया है। यह जानकारी कृषि मंत्री बादल ने दी है। वो शुक्रवार को नेपाल हाउस में राज्य स्तरीय कार्यशाला को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि राज्य के किसानों को संपन्न बनाने तथा रिकॉर्ड कृषि उत्पादन की दिशा में सरकार काम कर रही है। किसानों को समय पर बीज व यूरिया उपलब्ध कराने के लिए विभाग ने तैयारी कर रखी थी, उसे अब अमलीजामा पहनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि राज्य के सभी किसानों को सरकार भूमि हेल्थ कार्ड और केसीसी उपलब्ध कराएगी। कार्यशाला में राज्य के सभी जिला कृषि पदाधिकारियों ने भाग लिया। बादल ने कहा कि इस वर्ष समय पर बीज वितरण पारदर्शिता के साथ किया गया।
साथ ही यूरिया भी दिया जा रहा है। उन्होंने खरीफ के मौसम में किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए सभी प्रखंडों और जिला स्तर पर जनप्रतिनिधियों की उपस्थिति में कार्यशाला के आयोजन का निर्देश दिया। उन्होंने खरीफ उत्पादन के लक्ष्य को बहत्तर लाख मीट्रिक टन से बढ़ाकर 100 लाख मीट्रिक टन करने का निर्देश भी दिया। वाराणसी में कार से कूदकर बचाओ बचाओ चिल्लाने वाली दुल्हन के मामले में अजब खुलासा हुआ है। मामला शादी और फ्रॉड के साथ लूट का निकला है। बचाओ बचाओ करने वाली महिला एक सक्रिय गिरोह की सदस्य निकली है। यह गिरोह महिला की पहले कहीं शादी तय करते हैं। शादी के नाम पर दूल्हे पक्ष से नकद रुपए लिए जाते हैं। रुपए ठीक ठाक मिल गए तो शादी के अगले ही दिन सभी फरार हो जाते हैं। अगर रुपए नहीं मिले तो ससुराल जाने के बाद वहां से लूटपाट कर फरार हो जाते हैं। गुरुवार को वाराणसी के एक होटल में महिला ने पांचवीं शादी की थी। होटल में ही तय रुपए मिल गए तो महिला बचाओ बचाओ करके भागने की फिराक में थी। फिलहाल महिला को थाने में ही रखा गया है। पुलिस महिला के खिलाफ तहरीर का इंतजार कर रही है। झारखंड के धनबाद की रहने वाली सलमा खातून दो बच्चों की मां भी है। जमशेदपुर न्यूज़, विकास कुमार श्रीवास्तव। टाटा स्टील में मैट्रिक पास निबंधित आश्रितों की बहाली के लिए 15 दिनों का वक्त फिर से दिया गया है। 9 से 26 जुलाई तक योग्य आवेदक एम्प्लॉयमेंट ब्यूरो से ऑफलाइन फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं। सुबह नौ दशमलव तीन शून्य से दोपहर 12 बजे और दोपहर 2 बजे से शाम चार दशमलव तीन शून्य बजे तक प्राप्त और जमा कर पाएंगे। वहीं ऑनलाइन भी यह सुविधा दी गई है। इसमें 500 निबंधितों की बहाली होने वाली है। टाटा स्टील की ऑफिशियल वेबसाइट पर फॉर्म उपलब्ध होगा, जिसे भरकर संबंधित डॉक्यूमेंट्स के साथ अपलोड करना होगा। सभी अभ्यर्थियों को सारे शैक्षणिक प्रमाण पत्र, मैट्रिक का सर्टिफिकेट, हाल के दो passport size photo, Aadhaar card, SC, ST, दिव्यांगता जो हो, के साथ आवेदक को रजिस्ट्रेशन स्लिप भी जमा करना अनिवार्य होगा। ट्यूब डिवीजन में एचआर विभाग से फॉर्म मिलेगा और जमा होगा। आपको बता दें कि टाटा स्टील और यूनियन के बीच हुए समझौते के तहत 500 निबंधितों की बहाली होने वाली है। बहाली प्रक्रिया के तहत आवेदन करने की समय सीमा अप्रैल में समाप्त हो चुकी थी, लेकिन कोरोना की वजह से परीक्षा नहीं हो पाई। इस दौरान कई कर्मचारी की कोरोना संक्रमण से मौत हो गई। हाल में यूनियन व प्रबंधन के बीच ये समझौता हुआ कि जिन कर्मियों की मौत हुई है और अगर उनके आश्रित का निबंधन नहीं हुआ।
अगर आप इस तरह की खबरें सुनना चाहते हैं तो हमें सहयोग करें। कृपया हमारे चैनल झारखंड न्यूज़ को सब्सक्राइब करें। हमें उम्मीद है कि आज हमें 50 सब्सक्राइब मिलेंगे। समर्थन के लिए आप सभी का धन्यवाद।